नाम सुमरन में इंसान को परमानंद मिलता है, लज्जतें मिलती हैं, जन्मों जन्मों के पाप कर्म नाम के सुमरन से कट जाया करते हैं। और हैरानी की बात, नाम पे कोई दाम नहीं लगते। कोई भी फायदा आप लें, कोई दवाई आप लें, उसके लिए आपको खर्चा करना पड़ता है। यहाँ तक कि कपड़ा लत्ता लेते हैं, उस पर भी पैसे लगते हैं। और आप मौसम के अनुसार कपड़ा खरीदते हैं ताकि सर्दी से बचा जा सके, उस पर और ज़्यादा पैसे लगते हैं। पर है ना हैरानी की बात, आपके आने वाले भयानक से भयानक रोगों को ख़त्म कर दे, आपके पिछले संचित कर्मों के भयानक रोगों को ख़त्म कर दे, ऐसा मालिक का पाक पवित्र नाम बिना दाम के मिलता है, बिल्कुल फ्री मिलता है। तो उस परमपिता परमात्मा का ये रहमो करम है, उसकी रहमत है, उसकी दया मेहर है कि वो अपने पाक पवित्र नाम पे कोई टैक्स या अलग तरह का कुछ कर जुर्माना नहीं रखता। मालिक का नाम बिना दाम के बताया जाता है और जो भागों वाले होते हैं वो उस नाम को लेके जाप करते हैं, वो और भाग्यशाली बन जाते हैं, उन पे मालिक की और खुशियां बरसने लगती हैं। सो नाम का सुमरन इस घोर कलयुग में मृत संजीवनी है, मरती हुई जीवात्मा के लिए, मरती हुई इंसानियत के लिए, तड़फते हुए लोगों के लिए सुखों का आधार है, खुशियों का आधार है। इसलिए नाम का सुमरन जरूर किया करो। कोई आपको टोकता है, रोकता है, कुछ गलत बोलता है, ये उसकी अपनी बुद्धि का काम है, मन का काम है। पर आप जो सुमरण करते हो उसके लिए नहीं करते, सुमरण करते हो किसी और के लिए नहीं। सबसे ज्यादा सुमरण का फल आपको खुद को मिलना है। आपकी परेशानियां दूर होनी है, आपकी बीमारियां दूर होनी है, आपके दुख दर्द गम चिंताएं दूर होनी है। तो इसलिए प्रभु के नाम का सुमरन जरूर किया करो। उस पे चाहे कितना भी समय लगाना पड़े जरूर लगाओ। और और धंधों पे लगा समय आपको फायदा देगा कि नहीं देगा पता नहीं, मालिक की याद में लगाया गया समय आपको सौ परसेंट फायदा देगा ही देगा।
इसलिए किसी की सुनो ना, जो मालिक की तरफ कदम बढ़ाया करते हैं, मालिक उन्हें अपनी दया में रहमत से नवाजा करते हैं। जिनके अच्छे कर्म बन जाया करते हैं, मालिक के प्यार मोहब्बत को बेइंतहा वो पाया करते हैं। पर उन्हें चाहिए दीनता नम्रता रखें, अहंकार को त्याग दें और कभी किसी की बातों में ना आए। कोई किसी को खुश देख के खुश नहीं होता। आप रूहानियत में बहुत तरक्की कर रहे हो, मालिक की बेइंतहा खुशियां आप हासिल कर रहे हो, यह सब देख के कोई खुश नहीं होता। लोग सोचते हैं ये पीछे कैसे गिरेगा, इसको गिराया जाए, इसका मूल्य जो रूहानियत में इतना बढ़ गया, इसका मोल जो इतना बढ़ गया, इसको इस कदर गिराओ कि इस भी मिट्टी में मिल जाए। इसलिए किसी की सुना ना करो, क्योंकि आप जब किसी की सुन लेते हो, दूसरों की बात सुन के आप अपना अकाज करते हो, अपने पाँव पे कुल्हाड़ा मार लेते हो। तो इसलिए किसी की सुना ना करो। सुननी है तो पीर फकीर की सुनो, जो आपके भले की करता है, भले की कहता है और भले की ही कहता रहेगा।
ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਤਮਾਮ ਖਬਰਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹਿਣ ਲਈ Subscribe ਕਰੋ YouTube ਤੇ Sach Kahoon Punjabi ਚੈਨਲ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਦੱਬ ਕੇ ਪਾਓ ਲੇਟੈਸਟ ਅਪਡੇਟ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ।